आज प्रदेस कार्यकार्णी की मातोपून बैठक आयजीत की गई थे जिसमें गुनिया साहब और हमारे मानने मुख्यमंत्री जी भी सामिल हुए थे सबसे जादा आज के बैठक में नव अगस्त से आजादी की 75 वी वर्स गाट के अउसर पर पदय यात्रा हर विधान सबा में हम लोग आयजीत कर रहे हैं जिसमें हम लोग आजादी की गवरव यात्रा निकालेंगे जिसमें तिरंगा जंडा लेकर हम लोग चलेंगे और हमारी जो कांग्रेस पार्टी ने आजादी के पहले आजादी के बाद का जो योगदान के साथ साथ 36 गण में हमारी सरकार मानी बुपेज बगेल सरकार की उपलबदियों नीतियों योजनाओं को लेकर हम जंता को बताएंगे कि कांग्रेस पार्टी ने कांग्रेस की सर देखे हम उससे पहले हम लोग 9 अगस्त क्रांती भारत छोड़ो अंदुलान जब से शुरूत हुआ था तब से हम लोग जा रहे हैं और तिरंगा हम भी लेके जाएंगे और हम लोग घरों में भी हम तिरंगा लगाने के लिए प्रोथसाहित करेंगे और आजाधी में कॉंग्रेस परटी का क्या योगदान है उसके बारे में बताएंगे भारती जनता परटी के नेता जो आजाधी के लड़ाई में एक उंगली ना कटाएं हो एक नाखुन ना कटाएं हो वो ये आज राश्टरवाहित की बात बताते हैं आज तिरंगा का जो त प्रभारी मंत्री और मानि मुख्यमंत्री जी का मुख्यमंत्री जी का विसेसाधिकार है तो उसके बारे में भी चर्चा हो रही मुझे लगता है उसके बारे में भी विस्ताविस्तार से चर्चा होगी राश्टी अध्धच का चुनाव होना है इसलिए प्रदेश पदाध समय सिम्मा में पूरा हो जाएंगे देखिए हमारी सरकार हमेता फेडरल स्टेक्टर संगी ढाचे पर विश्वास करती है और हमारी सरकार जो भी केंदर सरकार के निर्देश मिलते हैं या ऐसा है केंदर सरकार की योजनाओं को लागू करने की बात हो अन्या बाते हो हमारी सरकार करते हैं इसमें इसे आवाली कहीं बात ही नहीं आ जाती है देखिए मध्या में कोई लड़ाई नहीं हो रही है हमारे नेता है अगर कोई मनभेद है तो उसको सुल्जा लिया जाएगा हमाई कोई ऐसी लड़ाई की बात नहीं है थैंक यू